हेलो गाइस, तो कैसे आप लोग, स्वागत करता हूँ आपका हमारे यूट्यूब चैनल में JavaScript ट्यूटोरियल की एक नई वीडियो साथ में। लास्ट की एक वीडियो में हमने JavaScript की एक एक्सरसाइज को देखा था जिसमें हमने एक टू do list को क्रिएट करा था और उस टू do list में क्या करा, सिंपली हमने बूटस्ट्रैप का यूज़ करके इसका पूरा फ्रंट एंड तैयार किया था। उसके बाद हमने क्या करा था, एक इनपुट टैग इधर क्रिएट करा था टाइटल के लिए। उसके बाद टू do के डिस्क्रिप्शन के लिए एक दूसरा टेक्स्ट बॉक्स क्रिएट करा था जिसमें जब भी हम कुछ लिखेंगे तो सिंपली हमारा एक टू do create हो जाएगा और क्रिएट टू do का एक बटन बनाया था। और आज की वीडियो में क्या करेंगे, आज की वीडियो में हम लोकल स्टोरेज का यूज़ करके हमारे जितने भी टू do है वो सारे के सारे टू do को यहाँ पे लोकल स्टोरेज का यूज़ करके सेव करेंगे। आ, हमारी जो ये लोकल स्टोरेज होती है, मेमोरी में जाके लोकल स्टोरेज है, इस, इस लोकल स्टोरेज का यूज़ करके हम हमारे सारे टू डूज़ को यहाँ पे सेव कर लेंगे। और इससे क्या होगा, जब भी हम यहाँ पे पेज रिलोड करेंगे तो हमारा जो टू डूज़ है वो सारे to dos as it is वापस यहाँ पे आ जाएंगे। और तो चलते हैं हमारे वी एस कोड में और देखते हैं कि किस तरह से हम ये कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले तो मुझे यहाँ पे देखना पड़ेगा कि यहाँ पे अगर मैं यहाँ पे बिना टाइटल के भी यहाँ पे क्रिएट टू do करूँ, जैसे कि मैं यहाँ पे टाइटल और डिस्क्रिप्शन नहीं डालूँ तो भी आप देखिए यहाँ पे एक टू do create होता जा रहा है। तो यहाँ पे इस एरर को मेरे को ठीक करना पड़ेगा और उसके लिए करूँगा, उसके लिए मैंने यहाँ पे पहले से ही हमारे लाइव सर्वर को तो ओपन कर रखा है। और मैं यहाँ पे आऊँगा हमारे to do dot J S file में, जिसमें मैंने एक फंक्शन क्रिएट करा था क्रिएट टू do, और यहाँ पे मैंने दो की जनरेट करी थी, की और वैल्यू। तो अब मैं क्या करूँगा, अब मैं इस पूरे जो हमारे आ रहा है, इस पूरे जो हमने करा है कोड आगे का, उसमें मैं एक if condition लगाऊंगा। इफ की जो होगी हमारी key is not equals to empty and value is not equals to empty. तो सिंपली मैंने एक कंडीशन क्रिएट करी है जिसमें मैंने लिखा है कि हमारा अगर जो हमारी ये की है अगर ये एम्प्टी होगी और अगर हमारी वैल्यू और की एम्प्टी नहीं होगी तो हमारा ये कंडीशन रन करेगी, और अगर हमारी की और वैल्यू एम्प्टी होगी तो हमारा सिंपली एक अलर्ट मैसेज होगा। और अलर्ट में मैं लिखूंगा please enter to do title and description. तो सिंपली मैंने लिख दिया enter to do title and description. तो इससे क्या होगा, जब भी मैं यहाँ पे क्रिएट टू do करूँगा बिना टाइटल या फिर डिस्क्रिप्शन पे, सिंपली मेरे यहाँ पे अलर्ट शो हो जाएगा। और अगर मैं सिर्फ टाइटल डालूंगा और डिस्क्रिप्शन नहीं डालूंगा तो भी हमारा अलर्ट आएगा। मुझे यहाँ पे टाइटल और डिस्क्रिप्शन दोनों डालना पड़ेगा। और जैसे मैं टाइटल और डिस्क्रिप्शन डाल रहा हूँ तो आप देखिए हम यहाँ पे हमारे टू do create होते जा रहे हैं। और जैसे पेज रिलोड कर रहा हूँ तो हमारे जो टू do है वो यहाँ पे डिलीट हो जा रहे हैं। तो उसके लिए करना, उसके लिए मुझे यहाँ पे मैंने जो यहाँ पे टू do को हमारे HTML एलिमेंट का यूज़ करके एक टोस्ट ऐड करा है, टोस्ट में ऐड करा हमारे टू do को। और उसके बाद क्या करूँगा, उसके बाद मैं एक local storage dot set items का यूज़ करके हमारी की कॉमा वैल्यू के जो हमारा पेयर है उसको यहाँ पे सेव कर देंगे। तो जैसे मैं अगर यहाँ पे लिखूंगा हेलो, इससे पहले क्या करूँगा, इससे पहले मैं आपको बता देता हूँ, अगर मैं यहाँ पे एप्लीकेशन में अगर आपको लोकल स्टोरेज दिखाऊँ तो आप देखिए यहाँ पे लोकल स्टोरेज अभी हमारा एम्प्टी है। और अगर मैं यहाँ पे एक टू do add करता हूँ हेलो वर्ल्ड नाम से और यहाँ पे क्रिएट टू do करूँगा तो यहाँ पे आप देखिए साथ के साथ हमारा जो लोकल स्टोरेज है उसमें एक आइटम यहाँ पे क्रिएट हो गया है। और अगर मैं यहाँ पे वापस क्रिएट करूँगा तो देखिए वापस नया आइटम तो क्रिएट नहीं हो रहा, लेकिन हमारा यहाँ पे आइटम ऐड होते जा रहे हैं। और अगर मैं वापस रिलोड करूँ तो हमारा यहाँ पे लोकल स्टोरेज में तो आइटम है की और वैल्यू प्लेयर पेयर में, लेकिन हमारा जो टू do है वो एम्प्टी हो गया है। उसके लिए करेंगे, उसके लिए सिंपली एक फंक्शन यहाँ पे मैं क्रिएट करूँगा क्रिएट टू do से पहले, और उसमें फंक्शन में लिखूंगा डॉक्यूमेंट विंडो, मैं यहाँ पे लिखूँ window dot DOM window dot add event listener का यूज़ करूँगा। मैं एक इवेंट को लिसन करूँगा विंडो के, और वो हमारा इवेंट होगा डॉम कंटेंट लोडेड। तो ये हमारा इवेंट होता है। और जब तक जब हमारा डॉम यानी डॉक्यूमेंट ऑब्जेक्ट मॉडल है हमारा, जैसे हमारा ये पूरा डॉक्यूमेंट ऑब्जेक्ट मॉडल है, ये पूरा रिलोड लोड हो जाएगा। उसके बाद हम क्या करेंगे, उसके बाद यहाँ पे मैं एक फंक्शन को क्रिएट कर लेता हूँ। तो यहाँ पे मैं सिंपली एक फंक्शन को क्रिएट कर लेता हूँ और उस फंक्शन में क्या लिखूंगा मैं, सिंपली हमारा जो लोकल स्टोरेज है उसके लोकल स्टोरेज के की और वैल्यू के पेयर को मैं सिंपली स्टोर करा दूंगा। तो अभी क्या करूँगा मैं, let key is equals to local storage dot key, local storage dot key का यूज़ करके अगर मैं यहाँ पे आपको कंसोल डॉट लॉग करके की अगर मैं यहाँ पे आपको प्रिंट करा के दिखाऊँ तो क्या होगा, देखते हैं यहाँ पे। जैसे मैं यहाँ पे हमारा यहाँ पे एरर आ गई है, अगर मैं यहाँ पे की की वैल्यू वन डालूँ, यहाँ पे नल आ रहा है, और यहाँ पे ज़ीरो अगर मैं डालता हूँ तो यहाँ पे हमारा हेलो आ गया है। तो मुझे क्या करना पड़ेगा, सिंपली की डॉट लेंथ का यहाँ पे यूज़ करना पड़ेगा, key dot length, key key dot length. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने की डॉट लेंथ का यूज़ करके सिंपली हमारी लोकल स्टोरेज की लेंथ को यहाँ पे निकाल लिया। तो सिंपली मैंने क्या करा, सिंपली लोकल स्टोरेज लेंथ एक वेरिएबल क्रिएट करा, उसके बाद local storage dot key dot length का यूज़ करके जितनी भी लोकल स्टोरेज में की अवेलेबल है उन सब की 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 मैंने लेंथ निकाल दी। उसके बाद मैं फॉर लूप का यूज़ करूँगा, for let I is equals to zero और I is less than local storage length, local storage length, और सिंपली कर दूंगा आई प्लस प्लस। उसके बाद क्या करूँगा, उसके बाद let key key is equals to local storage dot key, और उस की के अंदर मैं सिंपली आई को यहाँ पे पास कर दूंगा। यहाँ पे सिंपली करूँगा, सिंपली आई को मैं यहाँ पे पास कर दूंगा। तो यहाँ पे मुझे, तो यहाँ पे आप देखिए कि अगर मैं यहाँ पे रीलोड करूँ तो यहाँ पे मुझे कंसोल डॉट लॉग लिखना पड़ेगा, console dot log, console dot log लिख के मुझे यहाँ पे अगर मैं यहाँ पे आपको की को प्रिंट करा के देखा तो आप देखिए यहाँ पे हमारी की आ गई है। और अगर इस की की अगर मैं वैल्यू भी निकालूँ तो अगर मैं लिखूँगा local storage dot get item करके मैं सिंपली इस की को अगर इसमें पास कर देता हूँ तो यहाँ पे लिखूँगा की, और अगर मैं यहाँ पे की पास करूँ तो मुझे यहाँ पे सिंपली डायरेक्ट की को ही पास करना पड़ेगा। तो यहाँ पे हमारे एरर आ गई है और हमने यहाँ पे एरर इसलिए आई है क्योंकि ब्रैकेट हम लगाना भूल गए। और आप देखिए यहाँ पे की और वैल्यू यहाँ पे हमारा पेयर आ गया। अगर मैं पे लिखूँ की कॉमा लोकल स्टोरेज, देखिए हमारा यहाँ पे हेलो वर्ल्ड और यहाँ पे हमारा की और वैल्यू का पेयर भी इसी टाइप से है, की है हेलो और वैल्यू उसका वर्ल्ड। और अब हमें क्या करना है, अब हमें सिंपली हमारा जो क्रिएट टू डू है उस क्रिएट टू डू में हमें की और वैल्यू को सिंपली पास कर देना है। तो मैं क्या करूँगा, मैं सिंपली लेट इस पूरे टू डू को यहाँ पे कॉपी करूँगा और मैं पूरा यहाँ तक कॉपी कर लूँगा।
और इसको यहाँ पे हमारे यहाँ पे जो हमने कंसोल है उसको हटा के सिंपली इसको पेस्ट कर दूंगा। तो हमारा यहाँ पे की तो यहाँ पे आ गया, लेकिन हमें यहाँ पे वैल्यू भी चाहिए। तो मैं एक और एक और वैल्यू नाम से वेरिएबल क्रिएट करूँगा और उसके अंदर मैं यहाँ पे की की जगह लिखूंगा गेट आइटम और सिंपली इस गेट आइटम में मैं की को पास कर दूंगा। और अब क्या करूँगा, अब मैं सिंपली हमारा अब हमारा काम हो जाएगा। तो आप देखिए यहाँ पे जैसे मैं इस पेज को रिलोड करूँगा, यहाँ पे देखो एक नया टू do मैं क्रिएट करके बताऊँ, हेलो सब्सक्राइब कर लो, तो यहाँ पे सब्सक्राइब कर लो करके एक टू do मैंने और क्रिएट करा। और यहाँ पे आपके सामने मैं क्या करूँगा, हमारे इस पेज को रीलोड करूँगा। तो यहाँ पे आप देखिए हमारा पेज रीलोड हो गया है। और जैसे मैंने पेज रीलोड करा तो ये हमारा टू do है वो सिंपली यहाँ पे टू do change हो गया है। और अब मैं करूँगा यहाँ पे लिखूँगा हेलो वर्ल्ड और क्रिएट आइटम करूँगा। तो आप देखिए यहाँ पे हमारा टू do तो क्रिएट हो रहा है, लेकिन हमारा जो पुराना वाला टू do है वो रिमूव हो जा रहा है। और ऐसा क्यों हो रहा है वो भी मैं देख लेता हूँ। तो हमारे यहाँ पे एरर आ रही है और एरर हमारी क्यों आ रही है, मुझे यहाँ पे लोकल स्टोरेज डॉट लेंथ का यूज़ करना पड़ेगा। और लोकल स्टोरेज डॉट लेंथ का मैं सिंपली करूँगा इस पूरे यहाँ पे कॉपी करके डायरेक्टली यहाँ पर ही पेस्ट कर दूंगा, तो मेरे को एक वेरिएबल भी क्रिएट करना नहीं पड़ेगा। और यहाँ पे मैं क्लीन कर देता हूँ थोड़ा कोड को। और अब जैसे मैं देखिए यहाँ पे एक नया टू do को क्रिएट करूँगा और टू do में लिखूँगा हेलो भाई एस ओ, आप कुछ भी यहाँ पे लिख देता हूँ। और यहाँ पे मैं क्रिएट टू do करूँगा। और आपको अगर मैं लोकल स्टोरेज बताऊँ तो यहाँ पे आप देखिए हमारे तीन आइटम्स क्रिएट हो गए हैं। और अगर मैं यहाँ पे आपको हमारे टू डूज भी बताऊँ तो यहाँ पे आप देखिए हमारे तीन टू डूज आ गए, YouTube subscribe, YouTube subscribe, hello भाई कैसे हो। और अगर मैं इसको रिलोड करूँ तो आप देखिए यहाँ पे क्या होगा, हमारे तीनों आ गए हैं। तो यहाँ पे करना पड़ेगा, यहाँ पे मुझे सिंपली आई लिखना पड़ेगा। और जैसे मैं आई लिख रहा हूँ तो आप देखिए यहाँ पे यूट्यूब सब्सक्राइबर ठीक तरीके से हमारा यहाँ पे काम करने लग गया है। और अब क्या करना, अब हमारे टू do तो क्रिएट हो गए, लेकिन अब एक बटन, जैसे हम इस बटन पे क्लिक करेंगे तो हमारी लोकल स्टोरेज पूरी खाली हो जानी चाहिए और यहाँ से सारे टू डूज हट जाने चाहिए। तो यहाँ पे क्या करूँगा, यहाँ पे मैं हमारे HTML में आऊँगा और जो हमारा ये वाला बटन है जिससे हमारे सारे टू do clear होंगे, उसमें एक फंक्शन क्रिएट करूँगा JavaScript का, इवेंट क्रिएट करूँगा जिससे लिखा on click to do clear. और ये फंक्शन मैंने क्रिएट कर दिया, to do dot J S में आऊँगा, उसके बाद में फंक्शन का मैं बॉयलर क्रिएट करूँगा टू do clear, और टू do clear में करूँगा local storage dot clear function का यूज़ करके सिंपली मैं करूँगा window dot location dot reload, reload लिख दूंगा, window dot location dot reload, सब चीज़ें मैंने यहाँ पे लिख दी है। और जैसे अब मैं यहाँ पे क्लियर टू do वाले बटन पे क्लिक करूँगा तो आप देखिए यहाँ पे हमारे सारे टू डूज क्लियर हो गए। और अगर मैं आपको हमारे लोकल स्टोरेज भी आपको बताता हूँ हमारे इस HTML पेज की, तो आप देखिए हमारे हमारी लोकल स्टोरेज भी बिल्कुल खाली हो गई है। और यहाँ पे मुझे रिफ्रेश करने पे भी कोई टू डूज यहाँ पे नहीं आ रहे। तो सिंपली आने का करा, हमने यहाँ पे एक फंक्शन क्रिएट करा टू do clear नाम से, और उसमें हमने simply local storage dot clear use करके सिंपली हमने windows dot location dot reload का यूज़ करके हमारा जो ये हमारा जो ब्राउज़र की लोकेशन है, इस लोकेशन को यहाँ पे सिंपली रीलोड कर दिया है और इस तरह से की तरह हमने हमारे सारे टू डूज यहाँ पे क्लियर कर दिया है। तो यहाँ पे अब हमें और टू डूज क्रिएट करने पड़ेंगे, तो मैं फटाफट से थोड़े टू डूज यहाँ पे क्रिएट कर देता हूँ। ये हमने टू डूज क्रिएट कर दिए, इसको रिलोड करा तो हमारे टू डूज क्लियर क्लियर नहीं हुए। और अब क्या करना है, अब हमें एक और चीज़ यहाँ पे करनी पड़ेगी, तब हमारा प्रोजेक्ट बिल्कुल कंप्लीट हो जाएगा। सिंपली अब हमें क्या करना है, अब हम जैसे इस बटन पे क्लिक करें तो इस बटन पे क्लिक करने के बाद में इस ये जो टू डू है वो सिर्फ ये टू डू ही हटना चाहिए और बाकी टू डू वैसे के वैसे रहने चाहिए। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, इसके लिए हम इस क्लोज वाले टैग को हम यहाँ पे देखेंगे, क्रिएट टू डू के अंदर हमने यहाँ पे क्लोज वाला टैग क्रिएट करा था, तो ये हमारा यहाँ पे आ गया है। ये हमारा क्लोज टैग है, ये क्लोज टैग वाला बटन है और इस बटन में लिखूंगा ऑन क्लिक, एक फंक्शन क्रिएट कर रहा हूँ मैं सिंपली। ऑन क्लिक में एक फंक्शन क्रिएट करूँगा to do remove, to do remove नाम से एक फंक्शन क्रिएट करूँगा और इसको फंक्शन को कॉपी करता हूँ और उस पूरे इवेंट को भी मैं कॉपी करूँगा और ऊपर भी मैंने यहाँ पे क्लोज वाला क्रिएट करा। सिंपली दो बार मुझे यहाँ पे ऑन क्लिक वाले को यूज़ करना पड़ेगा और नीचे आऊँगा मैं, नीचे आऊँगा, नीचे आने के बाद में एक फंक्शन को मैं क्रिएट करूँगा, फंक्शन, और फंक्शन हमारा टू डू रिमूव, और टू डू रिमूव फंक्शन के अंदर हमें JavaScript लिखनी पड़ेगी, जिसमें से क्या करना पड़ेगा, हम इस टू डू के पास में जो हमारा ये इनर HTML आ रही है उस इनर HTML को लेना पड़ेगा और हमारे लोकल स्टोरेज में ये जो इनर HTML की जो की है उससे की वाले पूरे एलिमेंट को हम रिमूव कर देंगे हमारे लोकल स्टोरेज से। तो यहाँ पे यहाँ पे आ जाता हूँ मैं और यहाँ पे मैं लिखूँगा let to do header is equals to let to do is header is equals to simply मुझे यहाँ पे एलिमेंट लिखना पड़ेगा और यहाँ पे मुझे टू डू रिमूव के अंदर हमारा जो एक क्लोज वाला एलिमेंट है इसको पूरे एलिमेंट को यहाँ पे पास करना पड़ेगा, इसलिए मुझे यहाँ पे दिस लिखना पड़ेगा, दिस कीवर्ड का यूज़ करना पड़ेगा। लास्ट वाली भी वीडियोस में ऐसा बता रखा आपको। एलिमेंट, एलिमेंट डॉट करके यहाँ पे लिखना पड़ेगा क्लोजेस्ट, और क्लोजेस्ट के बाद में मुझे यहाँ पर हमारा ये जो टू डू रिमूव के बाद हमारा जो ये क्लास है टोस्ट हेडर, उस क्लास को यहाँ पे कॉल करना पड़ेगा। यहाँ पे करो डॉट टू डू हेडर, और जैसे मैं इसको करूँगा तो क्या होगा, और अगर मैं यहाँ पे आपको कंसोल डॉट लॉग करके टू डू हेडर को मैं यहाँ पर आपको प्रिंट करा कर दिखाऊँ तो यहाँ पे आप देखना क्या होगा। यहाँ पे मैं इसको नीचे कर देता हूँ और यहाँ पे मैं जैसे इस पर क्लिक करूँगा कंसोल पाऊँगा तो हमारा यहाँ पे टू डू आ गया है। तो अगर मैं इस पर क्लिक करूँगा तो ये वाला टू डू हेडर आ जाएगा। देखिए यहाँ पे हमारा ये वाला टू डू हेडर आ गया। इस पर एफ डब्ल्यू ए वाले टाइटल टू डू पे क्लिक करूँगा तो एफ डब्ल्यू ए वाला टाइटल आ गया। और अब हमें क्या करना पड़ेगा, अब हमें इस इसमें अंदर से इस वाले एलिमेंट को निकालना पड़ेगा। तो उसके लिए करना पड़ेगा let to do key is equals to to do To do header, simply to do header लिखना पड़ेगा और इस टू डू हेडर लिखने पड़ेगा मेरे को लिखना पड़ेगा क्वेरी सिलेक्टर, तो मुझे लिखना पड़ेगा क्वेरी सिलेक्टर और उस क्वेरी सिलेक्टर के अंदर मुझे यहाँ पे हमारा जो ये एलिमेंट है, जैसे अभी हम इस, इस वाले एलिमेंट की बात कर रहे हैं, जैसे ये जो डिव है, इस डिव के अंदर एक क्लास है टोस्ट हेडर और उस क्लास के अंदर हमारा एक स्ट्रॉन्ग नाम का टैग है और उस स्ट्रॉन्ग नाम के टैग की डॉट इनर HTML हमें चाहिए। तो यहाँ पे लिखूंगा डॉट इनर HTML. अगर मैं कंसोल डॉट लॉग करके आपको टू डू की को अगर आपको प्रिंट करा के दिखाऊँ तो यहाँ पे जैसे मैं इस पर क्लिक करूँगा तो ये वाला टाइटल आ जाएगा, इस पर क्लिक करूँगा तो ये वाला टाइटल, इस पर क्लिक करूँगा तो ये वाला टाइटल आ जाएगा। और अब मैं करूँगा location local storage dot remove item के अंदर मैं सिंपली इस टू डू की को पास कर दूंगा और जैसे मैं इस टू डू की को पास करूँगा तो ये वाली की का जो भी एलिमेंट है वो पूरा पूरा एलिमेंट डिलीट हो जाएगा। और सिंपली मैं यहाँ पे विंडो लोकेशन डॉट रिलोड का यूज़ करके इस पूरे HTML पेज को रिलोड कर दूंगा। मैं इस पर क्लिक करूँगा तो ये वाला टू डू हट गया, इस पर क्लिक करूँगा तो ये वाला टू डू हट गया। और अगर मैं पेज रिलोड भी करूँ तो वो टू डू यहाँ पे आ नहीं रहे वापस। इस पर क्लिक करूँगा तो ये वाला हट गया। तो यहाँ पे हमारी एक पूरी तरह से यहाँ पे एक टू डू लिस्ट की ऐप क्रिएट हो गई है जिसमें हम टू डू ऐड कर सकते हैं और यहाँ पे हम पेज को रिलोड करेंगे तो हमारा जो डेटा है वो डिलीट भी नहीं होगा। एकदम सही तरह की यहाँ पे मैंने एक ऐप क्रिएट कर दी है। और अगर आप भी और भी ऐसे प्रोजेक्ट बनाना चाहते हैं HTML, CSS, JavaScript का यूज़ करके तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और अगर अभी तक भी आपने हमारी JavaScript ट्यूटोरियल की प्लेलिस्ट को एक्सेस नहीं किया है तो जल्दी जाके हमारे JavaScript ट्यूटोरियल की प्लेलिस्ट को भी एक्सेस कर दीजिए। काफ़ी सारे इंटरेस्टिंग और नई नई एक्सरसाइज मैं आने वाली वीडियोस में कवर करूंगा। और नेक्स्ट ट्यूटोरियल में हम बात करने वाले हैं बूट स्ट्रैप के बारे में। तो बस गाइस आज की वीडियो में इतना ही। मिलते हैं आपको JavaScript ट्यूटोरियल की एक नई वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए कीप लर्निंग, कीप एक्सप्लोरिंग। जय हिंद।